तो फ्रेंड, इस वीडियो में बात करेंगे Hssc Exam में 2015 से लेकर 2021 तक जितने भी हरियाणा Gk के क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके भाग नंबर 3 की। बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं जो बार-बार पूछे जाते हैं, उनकी भी इस वीडियो में बात करेंगे और साथ-साथ उनसे रिलेटेड क्वेश्चनों को भी समझेंगे कि एग्जाम में इसके अलावा क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो फ्रेंड, इसकी pdf file का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको पता लग जाएगा कि एचएसएससी में हरियाणा Gk के क्वेश्चन कैसे पूछे जाते हैं। और इसके अलावा कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट्स की pdf file का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर अस्सी पाँच सौ नब्बे इक्यासी पाँच सौ आठ पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए फिर आज का टॉपिक शुरू करते हैं। किस जिले को श्रीपद जनपद कहते हैं? कुरुक्षेत्र। किस व्यक्ति को भाखड़ा नांगल बांध का जनक कहते हैं? सर छोटू राम को। हरियाणा संस्कृत अकादमी द्वारा प्रकाशित मासिक पत्रिका को किस नाम से जाना जाता है? ये है हरिप्रभा। हाली पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? हरियाणा उर्दू अकादमी। इस समय हरियाणा में कुल कितने जिले हैं? 22। हरियाणा का सूचना लोक संबंध और भाषा विभाग एक पत्रिका कौन सी निकालता है? ये निकालता है हरियाणा संवाद। सूरदास किस मुगल शासक के समकालीन थे? अकबर के। हरियाणा का कौन सा लेखक उर्दू पत्रिका भारत प्रताप का संपादक था? तो ये था बालमुकुंद गुप्त, और ये पत्थर कोहिनूर के भी संपादक थे। हरियाणा में ऊर्जा उत्पादन हेतु कौन उत्तरदायी है? तो ये है हरियाणा ऊर्जा उत्पादन कॉरपोरेशन, जिसकी स्थापना हुई थी 17 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे में। वह पांच गांव कौन से थे जो युधिष्ठिर दुर्योधन से मांगना चाहते थे? तो वो पांच गांव कौन से थे? पानीप्रस्थ, जिसको इस समय कहते हैं पानीपत। दूसरा था सोनप्रस्थ, जिसको इस समय कहते हैं सोनीपत। वृक्षप्रस्थ, जिसको इस समय कहते हैं बागपत। इंद्रप्रस्थ, जिसको इस समय कहते हैं दिल्ली। तिलप्रस्थ, जिसको इस समय कहते हैं तिलपत। तो ये पांच गांव थे उस समय, ठीक है। हरियाणा के सर्वाधिक लंबी सेवा में रहने वाले राज्यपाल कौन थे? तो ये थे बी एन चक्रवर्ती, जिनको कहते हैं वीरेंद्र नारायण चक्रवर्ती, जो कि 15 सितंबर 1966 से लेकर 26 मार्च 1976 तक राज्यपाल रहे थे। हरियाणा में किसे लोक थिएटर का जनक माना जाता है? ये माना जाता है अली बख्श को। जो अली बख्श हैं ये रेवाड़ी के हैं। हरियाणा का राजकीय पशु कौन है? काला हिरन, जिसको कहते हैं ब्लैक बक। और हरियाणा का राजकीय पक्षी है काला तीतर, जिसको कहते हैं ब्लैक फ्रैंकोलिन। हरियाणा की विधानसभा कहाँ स्थित है? चंडीगढ़ में। रेवाड़ी की लाल मस्जिद किसके शासनकाल में बनाई गई? ये बनाई गई अकबर के। एकलव्य को समर्पित एकलौता मंदिर कहाँ स्थित है? यह है खांडसा में, जो कि है गुरुग्राम में। गुरुग्राम का कार्तिक संस्कृति उत्सव किसके प्रसार पर लक्षित है? तो ये है मार्शल आर्ट और लोक आर्ट पर।
संत सूरदास ने संगीत की शिक्षा किस आचार्य से ली थी? तो ये ली थी संत हरिदास से। हरियाणा में किस फसल का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो ये होता है गेहूं का। किस स्थान से प्राप्त अभिलेखों में संगीत के साथ स्वरों का उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है अग्रोहा से। और अग्रोहा कहाँ पे है? हिसार में। हरियाणा तिलक साप्ताहिक पत्रिका के संपादक कौन थे? श्री राम शर्मा। हरियाणा में किस धर्म को मानने वाले लोग सबसे ज्यादा हैं? तो ये हैं हिंदू। देखो 2011 की जनगणना के अनुसार जो हरियाणा है इसमें निवास करने वाले लोगों में से सतासी पॉइंट छियालीस प्रतिशत तो हिंदू, सात पॉइंट जीरो तीन परसेंट है मुस्लिम, चार पॉइंट इक्यानवे परसेंट है सिख और जीरो पॉइंट तीन परसेंट है जैन। ब्रह्म सरोवर तीर्थकर किस स्थान पर स्थित है? ये है कुरुक्षेत्र में और इसका वर्णन मिलता है किताबुल हिंद में। मोहन सिंह मंडार की रियासत किस स्थान पर थी? तो ये थी कैथल में। हरियाणा के किस क्षेत्र में महिला साक्षरता दर न्यूनतम है यानी सबसे कम है? तो ये है मेवात में। जॉर्ज थॉमस ने सत्रह सौ सत्तानवे में प्रदेश के किस स्थान को अपनी राजधानी बनाया? तो ये बनाया था हांसी को। नाहर वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पे है? रेवाड़ी में। और इसको 2009 में संवेदनशील क्षेत्र घोषित किया गया था। कब? 2009 में। कौन सी झील पर विदेशी पर्यटन अधिक संख्या में आते हैं? तो ये आते बड़खल झील में। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में और ये कहाँ पे है? फरीदाबाद में। हरियाणा में किस फल का सर्वाधिक उत्पादन होता है? तो ये होता है आम का। ककरोई सूक्ष्म जल विद्युत परियोजना किस नहर पर बनी है? तो ये बनी है पश्चिमी यमुना नहर। यमुनानगर का पुराना नाम अब्दुल्लापुर। हांसी का बरसी दरवाजा किसने बनवाया? अलाउद्दीन खिलजी ने। शिव शंभू के चिट्ठे और खत बनाम लॉर्ड कजन नामक निबंध संग्रह किस स्वतंत्रता सेनानी की रचना है? तो ये है बाल मुकुंद गुप्त की। वैदिक साहित्य पर एक विस्तृत पुस्तक के रूप में जानी जाने वाली विचार सागर किसने लिखी? तो ये लिखी निश्चल दास ने। जो निश्चल दास हैं इनका जन्म हुआ था रोहतक के किरहोली गांव में। पानीपत नगर पालिका पहली बार कब गठित की गई? ये की गई अठारह सौ सतासी में। कब? अठारह सौ सतासी में। हरियाणा राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? पंचकुला में। हरियाणा के कौन से शहर में राष्ट्रीय सौर ऊर्जा संस्थान है? तो ये है गुड़गांव में, जिसे आज के टाइम गुरुग्राम कहते हैं। Chaudhary Devilal herbal nature park Haryana के कौन से जिले में स्थित है? तो ये है यमुनानगर में। कपाल मोचन हरियाणा के यमुनानगर में स्थित एक प्राचीन तीर्थ स्थल है। इसे अन्य किस नाम से जाना जाता है? इसको कहते हैं गोपाल मोचन। क्या? गोपाल मोचन। और प्राचीन मान्यताओं के अनुसार ब्राह्मण की हत्या एक बहुत बड़ा पाप था। ब्राह्मण का पाप इस सरोवर में स्नान करने के बाद समाप्त हो जाता था।
हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले में स्थित मोड़ावाला मंदिर किसे समर्पित है? तो ये है भगवान शिव जी को। मेवात का मुख्यालय कहाँ पे है? नूह में। गौकर्ण तालाब किस नगर में स्थित है? रोहतक में। नसीबपुर किस रूप में जाना जाता है? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के रूप में। सबसे अधिक सैनिक व अधिकारी रेवाड़ी जिले के किस गांव से होते हैं? ये है कोसली से। हरियाणा कौशल विकास का संबंध किस विभाग से है? तकनीकी विभाग से। भाखड़ा नहर किस नगर के नज़दीक से हरियाणा में प्रवेश करती है? तो ये करती है टोहाना से। हरियाणा में महिला सुरक्षा के लिए हेल्पलाइन नंबर क्या है? एक हज़ार इक्यानवे। पींग पटड़ी का संबंध किस महीने से है? सावन से। प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी जो पंजाब केसरी के रूप में लोकप्रिय था उसका नाम क्या था? तो उनका नाम था लाला लाजपत राय। फरीदाबाद जिला किस में से बनाया गया? ये बनाया गया गुड़गांव में से। और ये कौन सा जिला बना था? बारहवां जिला। उन्नीस सौ छियासठ में जींद तहसील का किन दो तहसीलों में बंटवारा कर दिया गया था? तो ये कर दिया था जींद और सफीदों में। जो जींद है इसको जयंती देवी नगर भी कहते हैं। हरियाणा का राष्ट्रीय खेल है कुश्ती। रिंगदेव में हरियाणा का क्या नाम है? राज हरियाणी। जो रत्नावली है ये किसने लिखी? ये लिखी हर्षवर्धन ने। सुप्रसिद्ध हिंदी कहानीकार विशंबर कौशिक का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो ये हुआ था अंबाला में। हरियाणा का उच्च न्यायालय कहाँ पे स्थित है? चंडीगढ़ में। जो हरियाणा है और पंजाब है उन दोनों का न्यायालय एक ही है और वो है चंडीगढ़ में। बाटा जूता कारखाना कहाँ स्थित है? फरीदाबाद में। हरियाणा में सबसे अधिक गेहूं की पैदावार करने वाला जिला कौन सा है? सिरसा। हरियाणा में एशिया का सबसे बड़ा पशुपालन फार्म कहाँ स्थित है? करनाल में, जिसको राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान भी कहते हैं। मंजीरा लोक नृत्य में निम्न में से कौन सा उपकरण बजाया जाता है? तो इसमें नगाड़ा, डफली, मंजीरा ये तीनों बजाए जाते हैं और इस नृत्य को महिला और पुरुष दोनों करते हैं। हरियाणा की धमाल नृत्य विद्या का प्रदर्शन निम्न में से कहाँ किया जाता है? तो ये किया जाता है झज्जर और महेंद्रगढ़ में। जो धमाल नृत्य है इसका संबंध किससे है? महाभारत काल से। हर्षयुगीन तांबे के सिक्के कहाँ पर पाए गए थे? ये पाए गए थे सोनीपत में। मुगल सम्राट अकबर के समय रेवाड़ी का शासक कौन था? ये था हेमचंद। किस शहर को हरियाणा का मिलेनियम सिटी कहते हैं? तो ये कहते हैं गुरुग्राम को। किस पुस्तक में हरियाणा में थानेसर और कुरुक्षेत्र के क्षेत्र में बहने वाली नदियों का विवरण दिया गया है? तो ये दिया गया बामन पुराण में। किस बौद्ध साहित्य में हरियाणा के बारे में जानकारी मिलती है? तो ये मिलती है मंजी मनिकी में और दिव्य वदान में। वीर शिकार वन्य जीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है? पंचकुला में। और पंचकुला में कहाँ पे स्थित है? पिंजौर में। कभी सतलुज नदी और यमुना नदी कौन सी नदी की उपनदी होती थी, यानी सहायक नदियां होती थी? तो ये होती थी सरस्वती नदी की। हरियाणा का सबसे शिक्षित शहर कौन सा है? गुड़गांव। हरियाणा विकास पार्टी की स्थापना किसने की? बंसी लाल ने। किसने? चौधरी बंसी लाल ने। एच एम टी यानी हिंदुस्तान मशीन टूल्स हरियाणा में कहाँ पे स्थित है? ये है पंचकुला में। और पंचकुला में कहाँ पे? पिंजौर में।
हरियाणा में सर्वोत्तम गुणवत्ता का चावल की पैदावार कहाँ होती है? तो ये होती है करनाल और कुरुक्षेत्र में। हरियाणा शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? भगवान का वास। हरियाणा के महेंद्रगढ़ जिले में किस सुप्रसिद्ध योग गुरु का जन्म हुआ था? तो ये हुआ था बाबा रामदेव का। घोड़ी नृत्य किस समय किया जाता है? ये किया जाता है विवाह में। बाण भट्ट किस राजा के दरबार में कवि थे? हर्षवर्धन के। हरियाणा में कुल कितने लोकसभा निर्वाचित क्षेत्र हैं? तो ये हैं दस। गुड़गांव का नया नाम क्या है? गुरुग्राम। दयानंद मायना हरियाणा में एक प्रतिष्ठित हैं, क्या है? कवि और लोक कलाकार। दीपचंद बहमन को अन्य किस नाम से जाना जाता है? इन्हें कहते हैं हरियाणा का कालिदास या हरियाणा का शेक्सपियर। मारकंडा नदी का उद्गम स्थल कहाँ से होता है? ये होता है नाहन के पास शिवालिक की पहाड़ियों से। हरियाणा में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? दो। एक तो सुल्तानपुर नेशनल पार्क, दूसरा कलेसर नेशनल पार्क। हरियाणा का सबसे छोटा जिला कौन सा है? पंचकुला। हरियाणा में किस स्थान पर अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला आयोजित किया जाता है? तो ये किया जाता है सूरजकुंड में। और सूरजकुंड कहाँ पे है? फरीदाबाद में। और इस मेले का नाम भी क्या है? सूरजकुंड मेला। ये फरवरी महीने में आयोजित किया जाता है। हरियाणा को किस राज्य से अलग करके एक अलग राज्य बनाया गया था? तो ये बनाया गया था पंजाब से अलग करके। 2021 में हरियाणा के मुख्यमंत्री कौन हैं? मनोहर लाल खट्टर। दंगल फिल्म में महावीर सिंह फोगाट का चरित्र किसने किया? आमिर खान ने। भट्ट भारती, सत्याग्रही प्रहलाद, मीरा मतवाली, सतसई किसकी काव्यात्मक कृतियां हैं? तो यह तुलसी शर्मा दिनेश की। यमुना नदी किस नदी की सहायक नदी है? तो ये है गंगा नदी की। हरियाणा के किस जिले में सरसों की सबसे ज्यादा पैदावार होती है? तो ये होती है महेंद्रगढ़ में। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? ये है करनाल में। बनावली किस जिले में स्थित है जहां सिंधु घाटी सभ्यता के साक्ष्य पाए गए थे? तो ये है फतेहाबाद में। हरियाणा की सरकारी भाषा कौन सी है? ये है हिंदी। भिंडरवास वन्यजीव अभ्यारण्य और पक्षी अभ्यारण्य हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो ये है झज्जर में। किस जिले को हरियाणा का बाईसवां जिला घोषित किया गया? तो ये किया गया चरखी दादरी को। हरियाणा में कहाँ सबसे पुराना ऑल इंडिया रेडियो है? तो ये है रोहतक में, जिसकी स्थापना हुई थी आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर में। वैसाखी त्योहार किस महीने में मनाया जाता है? अप्रैल में। हरियाणा का सबसे पहला सैनिक स्कूल कहाँ स्थापित किया गया था? ये किया गया था कुंजपुरा में, जो कि स्थापित हुआ था उन्नीस सौ इकसठ में। तो फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अगर आप इसका अगला भाग भी देखना चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट करें। अगर आपके पचास कमेंट आते हैं तो इसका अगला भाग मैं जल्दी लेके आ जाऊंगा।
और इसके pdf file का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसमें 2015 से लेकर 2021 तक के सभी हरियाणा Gk के क्वेश्चन करा रखे हैं। और अगर आपने अभी तक भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लो यार, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दो, जिससे आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ओके फ्रेंड, इस वीडियो में इतना ही। अब मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। और अगर आप हरियाणा पुलिस के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमने एक E-Book बनाई है हरियाणा करंट अफेयर की, जिसमें पिछले 13 महीने का हरियाणा करंट अफेयर है, डिटेल में भी है, ऑप्शन टाइप भी है और Oneliner भी है। ठीक है, पहले आपको कौन सा पढ़ना है डिटेल में, फिर ऑप्शन टाइप यानी उसका रिवीजन हो जाएगा, और फिर एग्जाम से पहले Oneliner, जिससे आप कम समय में इस पूरे करंट अफेयर का रिवीजन भी कर पाओगे। फ्रेंड, अगर आप इस E-Book को चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। ओके फ्रेंड, अब मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।